नमस्ते फ्रेंड्स, एक फीमेल का ना बहुत बड़ा टाइम kitchen में लगता है, तो अगर हमारे पास kitchen का कुछ ऐसा सामान हो जिससे हमारा kitchen का टाइम बच सके तो क्या कहने। तो मैं लास्ट ईयर से जब से वीडियोस बना रही हूँ तो जो भी kitchen का सामान मैं लेती हूँ वो आपके साथ शेयर करती हूँ। तो आज भी मैं शेयर कर रही हूँ कुछ बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें जो मैंने kitchen के लिए परचेस की हैं और जो मैंने पुरानी परचेस की थी उनका रिव्यू कि वो मेरे लिए कैसी रही। क्योंकि जब मैं आपके साथ कोई आइटम शेयर करती हूँ तो ये भी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं उसे यूज़ करने के बाद उसका एक रिव्यू और मेरा एक पर्सनल फीडबैक आपके साथ शेयर करूँ। तो मैं लगातार kitchen के दो तीन वीडियोज़ इसके ऊपर डाल चुकी हूँ, सबके लिंक मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप एक बार चेक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं एक नई चीज से जो मैंने खरीदी है। ये कुछ इस तरीके का बॉक्स है और इसके साथ आया है ये एक स्क्रबर यानी कि जूना। ये तीन पार्ट में आया है। सबसे ऊपर इसका एक ये पार्ट है और उसके बाद है ये और नीचे है खाली पार्ट। तो देखिए, इसको बताने से पहले मैं आपको बताऊं कि मुझे प्रॉब्लम क्या थी जो मैंने इसको खरीदा। एक आइटम जो कि मैंने लास्ट ईयर परचेस किया था जब मैंने सिंक का ऑर्गेनाइजेशन किया था। ये एक आइटम जो है ये इस तरह से है, इसमें कुछ देखिए होल्स बने हुए हैं और ये प्लेट जो है यहाँ पे फिट हो जाती है। जब ये आइटम मैंने लिया था तो ये सोच के लिया था कि यहाँ पे मेरा जो विम बार होता है, जो बर्तन धोने का साबुन होता है, वो यहाँ पे रख जाया करेगा। यहाँ पे कोई भी फैब्रिक जो या क्लॉथ या नैपकिन हैंग कर दिया करेंगे और इसके अंदर यहाँ पे जो है बॉटल्स वगैरह रखी जा सकती हैं। तथा सब कुछ इसमें सही है, लेकिन जो इसमें सबसे गलत चीज़ थी जिसकी वजह से ये मैं यूज़ नहीं कर पाती हूँ उस पर्पज़ के लिए जिसके लिए मैंने इसको खरीदा था, वो था इसका ये पार्ट। यहाँ पे कोई भी आ, मैं साबुन नहीं रख पाती हूँ क्योंकि ये एरिया काफ़ी छोटा है। कैमरे में हो सकता है आपको बड़ा दिखाई दे रहा हो, देखिए सिर्फ इतना इतनी सी जगह है ये। और इसमें जैसे अगर आप विम बार को आधा कट भी कर देंगे तब भी यहाँ पे आप उसको नहीं रख पाएंगे।
यूज़ करने के लिए इसके सारे पार्ट्स को अलग कर दीजिए। ये जो नोज़ल है ये निकल जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें भरिए लिक्विड विम और थोड़ा सा पानी मिला लीजिए जिससे इसकी जो वेस्टेज होती है वो कम होती है। और दोबारा ऊपर से सारे पार्ट्स को आप अटैच कर दीजिए। इसे स्टार्टिंग में प्रेस करेंगे तो नहीं निकलेगा इसमें से अंदर से जेल, लेकिन दो तीन बार आप प्रेस करेंगे उसके बाद इसमें आ जाता है। और जो अब आपका <laughs> जो बर्तन धोना है ना वो बहुत आसान हो जाता है और मुझे ये आइटम बहुत परफेक्ट लगा।
वैसे भी जब विम बार से वॉश करते हैं तो बार बार उसमें जो है इसको लगाना पड़ता है, घिसना पड़ता है। लेकिन विम बार के संग प्रॉब्लम यह है कि वो बहुत जल्दी, चाहे उसे कई सारे मेथड हैं रखने के, लेकिन वो जो है पानी में गल जाती है।
kitchen के सिंक के साइड में जो स्क्रबर होता है उसे होल्ड करने के लिए ये आइटम मैंने लिया था, काफ़ी पहले लिया था और इसको आज मैं लगाऊंगी। तो इसके साथ अटैचमेंट जो आता है उसमें एडहेसिव लगा रहता है ऑलरेडी। बस पीछे से आपको ये कागज़, टेप, पेपर हटाना है, प्रेस करके अच्छी तरीके से वॉल पे लगा देना है kitchen टाइल्स में और हुक्स में जो है इसको होल्डर को लगा देना है। तो देखिए स्पॉन्ज कितने आराम से इसमें आता है और बिल्कुल भी गीला नहीं होता है।
जब मैंने आपके साथ वो कढ़ाई वाला जो वीडियो शेयर किया था तब आप लोगों का क्वेश्चन था कि ये इतनी साफ़ कैसे हैं, आ, मतलब आप कुछ करते हो इनके लिए एक्स्ट्रा। तो मैं देखो एक ना ये वाला जूना आता है स्कॉच ब्राइट का, मतलब सुपर स्ट्रॉन्ग होता है ये, उसमें चिकनाई लग जाती है या उसमें दाग लग जाते हैं ना, वो बहुत आसानी से साफ हो जाते हैं। एक और मंगा रखा है, वो शायद नारियल वाला होता है, कोकोनट वाला स्क्रब होता है, वो भी मैंने एक बार यूज़ किया था, वो भी बहुत अच्छा रहता है। लेकिन अब काफ़ी टाइम से जो है मैं यही लेके आ रही हूँ सुपर स्ट्रॉन्ग स्कॉच ब्राइट का। इसको यूज़ करना बहुत जल्दी सारे वो जो काले काले पड़ जाते हैं ना हैंडल पे पीछे की तरफ, वो सब इससे जो है चले जाते हैं। तो ये बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं जिनसे ना आ, मतलब बहुत फ़र्क पड़ता है। तो इसको अगर हम टेस्ट करते रहते हैं या कोई बता दे, हम यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं तो उसके बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। देखो पता तो है कि कोई अच्छा जूना ज़रूर आता होगा, कोई स्क्रबर अच्छा आता होगा, लेकिन होता क्या है ना, अब जैसे एक दूसरे से शेयर कर लिया तो होता क्या है, वो हमें पता चल जाता है। जैसे हम क्या करते हैं ना, कुछ भी फ्राई करते हैं तो उठाते हैं, अब उठाने के बाद हमारे पास बहुत सारे चीज़ें होती हैं जिनसे हम बड़े आराम से छान सकते हैं, ले सकते हैं। लेकिन देखिए ये बड़ा अच्छा है, इसमें साइड में इस तरीके से ग्रिप बनाने के लिए यहाँ पे लगा हुआ है। तो जैसे अगर आप कोई भी तल रहे हैं, फ्राई कर रहे हैं, उसे लेते हैं तो दबा के आप उसे जो है निकाल सकते हैं कि आप कोई चीज़ आप फ्राई कर रहे हैं तो इस तरह से ले सकते हैं। बड़ा ही अच्छा आइटम है। लेकिन होता क्या है, जो ऊपर ऑयल रह जाता है ना, उसको आपको साइड में इस तरह से करके निकालना पड़ता है। लेकिन फिर भी कई बार मेरा मन करता है तो मैं ऊपर स्पून रख के उल्टा करके भी इसमें से ऑयल निकालने की कोशिश करती हूँ, खासकर जब भटूरे वगैरह बनाओ या कचौड़ी बनाओ, उसमें क्या होता है अक्सर अंदर जो है उसमें ऑयल चला जाता है, तो साइड से निकालना पड़ता है, बार बार घुमाना पड़ता है इससे भी। तो उसके लिए ये आइटम बड़ा सही है। जैसे अगर आपने यहाँ रख दिया है, ऊपर भी ऑयल है, दबाइए और उल्टा करके उसका ऑयल जो है निकल जाएगा। अब एक चीज और है, ये मैं यूज करती हूँ मिर्च काटने के लिए। कई बार आपने इसे वीडियोस में देखा होगा, ये मैंने अमेज़न से नहीं लिया था, मैं जयपुर गई थी अपनी सिस्टर के पास तो वहां से लेकर आई थी और ये मेरे पास चार पांच सालों से है। हाँ, यहाँ पे ना एक हुक लगा रहता है जिससे ये बंद हो जाता है, लेकिन वो हुक जो है टूट गया है और इसके बगैर मैं kitchen में काम नहीं कर पाती हूँ। तो जितनी भी सब्जी वगैरह काटनी, ओ सॉरी मिर्च वगैरह काटनी होती है वो इसी से काटती हूँ और वो मेरे हाथों में भी नहीं लगती, तो बड़ा ही कन्वीनियंट है। बस लो मिर्च पकड़ के और काटते रहो। उसके बाद ये चॉपर आजकल हर घर में ही होगा। मेरा नोवा का चॉपर था, अभी एक कमेंट आया था कि उन्होंने एक चॉपर इस तरीके का लिया था और उनका जो है चॉपर टूट गया, लेकिन ये मैं लगातार करीब वन ईयर से ज़्यादा, डेढ़ साल हो गया है मैं यूज़ कर रही हूँ इसको और परफेक्टली यूज़ कर रही हूँ, बिल्कुल सही चल रहा है, कहीं से क्रैक नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ है। आप लोग वीडियोस में देखते ही हो। तो नोवा का अच्छा है, नोवा वाले ब्रांड का। वैसे तो इसमें भी बहुत सारी वैरायटी आती है आजकल चॉपर्स में, लेकिन मुझे ऐसा लगता है चॉप करने के लिए हमें प्याज या टमाटर की या छोटे छोटे जैसे चीज़ों की ही ज़रूरत पड़ती है। तो मैंने जो है जैसे इसमें एक बार गाजर भी करके देखी है, जैसे छोटी सब्जियों को बारीक करने के लिए गाजर भी कट जाती है इसमें, बीन्स भी मैंने कई बार जो आ, मुझे उसमें डालनी थी, सांभर में डालनी थी, तो मैंने उसके लिए बहुत बारीक वाली, उससे टेस्ट अच्छा आता तो वो भी मैंने इसमें करी थी। तो नोवा का चॉपर Worth है, बढ़िया है, मैं यूज़ कर रही हूँ एक डेढ़ साल से और बहुत जल्दी यूज़ करती हूँ, फटाफट फटाफट, लेकिन बढ़िया चल रहा है। उसके बाद मैंने लास्ट ईयर इस तरीके के स्पून लिए थे। देखिए इसमें स्पून नीचे इस तरह से लगे हुए हैं। तो मैंने जब देखा था ना, ये ऐसा था कि आप इसे भगोने में लो और इस तरह से खड़ा कर लो, है ना, ये इस तरह से खड़े हो जाते हैं। तो ये तीन का सेट था, तो आ, मैंने इसलिए लिया था कि भगोने में ज़्यादातर घुस जाते हैं चम्मच जो होते हैं, अच्छी प्लास्टिक का था ये, आ, और निकाल के भी आप इसे रख सकते हो। लेकिन होता क्या है ना, जैसे इसे ज़्यादा उसमें रखो आप, जैसे कुछ भी चीज़ बना रहे हो तो ये ये भी थोड़ा सा डिसबैलेंस हो जाता है। तो इसमें नीचे ये लगे हुए थे इस तरीके के। वैसे ये सही चीज़ है, बड़े अच्छे से तीन कलर में आई थी, तीन पीस एक साथ आए थे। लेकिन ये वैसे तो नीचे जैसे आप निकाल के आपको स्पून रेस्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती, मतलब ऐसे खड़ा हो जाता है ये, लेकिन भगोने में ये सरक जाता है ज़्यादातर। उसके बाद आप सब लोगों ने देखी होगी मेरी ये बर्तन वाली बास्केट, जिसमें धोने के बाद बर्तन रखते हैं ना, ये सब ने देखी है। लेकिन इसका मैं रिव्यू देना चाहती हूँ, मैं इसे यूज़ कर रही हूँ, जब ली थी तब भी आपके साथ मैंने इसका रिव्यू शेयर किया था। इसके नीचे एक ट्रे होती है जिसमें कि सारा पानी जो है यहाँ से ड्रेन हो जाता है, है ना, बताया था आपको। और इसमें साइड में जैसे चम्मच वगैरह रखने के लिए साइड में लगा हुआ है। लेकिन मैं आपको बताऊं इसका साइज बहुत छोटा है, और क्योंकि मैं तो जैसे ही थोड़े से बर्तन होते हैं उन्हें वॉश कर देती हूँ, kitchen में जितनी बार जाती हूँ मुझे बर्तन दिखाई देते हैं तो मैं वॉश कर देती हूँ, तो मैं इसमें रख देती हूँ। लेकिन अगर ज़्यादा बड़े भगोने, जैसे ज़्यादा बर्तन हो जाते हैं, जैसे भगोना हो गया, कुकर हो गया, कढ़ाई होगी, तो वो इसमें बिल्कुल भी नहीं आ पाते हैं क्योंकि इसका साइज़ छोटा है। अब आप लोगों ने कल परसों वाले वीडियो में देखा था ना, मैंने कुछ जार दिखाए थे जिसमें मैंने <laughs> लड्डू रखे थे, शायद लास्ट वीडियो ही था। तो ये जार आपको बहुत पसंद आए थे, तो ये मैं बता दूँ ये तीन का सेट था। और इसमें जो है आगे अच्छे तरीके से बंद करने के लिए देखिए इस तरह से लगा हुआ है, और अच्छी कांच का बना हुआ है, देखने में सुंदर लगता है। और इन सब का प्राइस वगैरह मैं स्क्रीन पे शेयर कर दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। kitchen में सामान रखने के लिए वैरायटी ऑफ जार्स चाहिए होते हैं, अलग अलग तरीके के बर्तन चाहिए होते हैं। लेकिन मैंने जो है दो साल से करीब मैं प्लास्टिक के नहीं खरीदती हूँ कोई भी कंटेनर, और जो है उन्हें निकालती जा रही हूँ। तो जो मेरे पास कुछ हैं कंटेनर्स वो तो अमेज़न से मंगाए हुए हैं, जो अभी मैंने आपके साथ शेयर किए। और ये मेरे पास कुछ कंटेनर्स हैं जो ग्लास के हैं, यही मैं अब रख रही हूँ। तो इसमें मेरे पास बड़े हैं, छोटे हैं और एक ये वाले हैं, इस तरीके की हैं सारे। आप लोगों ने मेरे क्लीनिंग वीडियोस में देखा होगा। तो ये ट्रियो ब्रांड के हैं, तो ये जो इस तरीके के आते हैं ना, आ, मतलब रेक्टेंगल शेप में आते हैं इस तरीके वाले, ये अच्छे रहते हैं क्योंकि मेरे पास ना ये इस तरीके से राउंड वाले भी हैं, लेकिन राउंड वाले से अच्छा स्क्वायर वाले रहते हैं क्योंकि होता क्या है ये नीचे तो ज़्यादा जगह घेरते हैं, फिर ऊपर पतले हो जाते हैं। तो अगर ये हमें बिल्कुल स्ट्रेट मिलेंगे ना तो हमारे पास स्पेस रहेगा और बिल्कुल बराबर के बराबर वो लगते चले जाते हैं। देखिए सारे ऐसे हैं, ये छोटे हैं, ये भी ट्रियो ब्रांड के ही हैं। इसमें जैसे मैंने मेथी वगैरह रख रखी, सूखे मसाले में रख देती हूँ। और ये इससे भी छोटा है और ये एक साइज ही आता है। बस मैं आपसे यही कहूँगी कि आप इनको जो है ये राउंड वाली शेप में ना लो। एक ये आइटम है जो कि नल में लगाते हैं, यहाँ पे से लग जाता है नल में और आ, अच्छे से जैसे शावर की तरह से इसमें से अंदर बाहर जो है पानी निकलता है। मैंने इसको लास्ट ईयर मंगाया था और ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं निकला। रीज़न था कि जैसे ही इसको टैप पे लगाते थे और उसे चलाते थे तो प्रेशर की वजह से ये निकल जाता था और इसमें नीचे घुमा के जो है मोड चेंज हो जाते हैं कि किस तरीके का आपको पानी निकालना है बाहर, लेकिन ये वर्क नहीं किया और जैसे ही पानी का प्रेशर इस पे तेज आता था ये निकल जाता था। तो ये प्रोडक्ट मेरी तरफ से जो कि मैंने यूज किया उस तरीके से बिग नो नो है। तो देखो अब ये एक है नॉन इलेक्ट्रिक ब्लेंडर है, है ना <laughs> अच्छी चीज। ये भी मैंने लास्ट ईयर लिया था। यहाँ से इसे प्रेस करते हैं, बड़ी अच्छी चीज है ये भी। तो जैसे दही वगैरह फेंटनी होती है, वैसे तो दही को अगर आप बहुत तेज स्पीड से फेंट देते हो ना, कभी मत फेंटना मिक्सी में, उससे दही पतली हो जाती है। तो दही को ज़्यादातर लकड़ी वाली जो रई आती थी ना, लकड़ी की जो होती है, उससे फेंटो तो दही जो है थिक रहती है। मैं जो हूँ दही को नॉर्मली धीरे स्पीड से ऐसे फेंटना होता है तो इससे फेंट देती हूँ। और ये एक प्रोडक्ट है जो कि मैंने नया मंगाया और ये नया मंगाया मैंने शानू के कहने पर। ये है पोटैटो स्पायरल Cutter. मतलब जब हम इससे आलू को काटते हैं तो एक स्पायरल सी फॉर्म में वो बन जाता है और फिर हम उसे फ्राई कर सकते हैं। आ, बड़ा ही अच्छा डिजाइन आता है, देखिए कुछ इस तरह। इसके साथ देखिए एक तो ये आइटम है और इसके साथ आए हुए हैं ये कुछ स्क्यूअर्स।
पोटैटो का टॉर्नेडो बनाने के लिए एक आलू लिया, इसमें शानू की <laughs> को ही मैंने कहा कि वो इसमें लगाए, अच्छे से फंसा के बस जो इसका एक नाइफ है ना इसको घुमाते जाना है और इस तरह से एक जो है आलू का टॉर्नेडो रेडी हो जाएगा। साइड में इसे फंसाना ज़रूर है, नहीं तो ये निकल जाएगा। लेकिन बड़े आलू को मत लीजिए, छोटे आलू का ही यूज़ करिए। मैंने डेमो के लिए एक आलू को हाफ कट किया और फिर अच्छे से फंसा के वही दोबारा से कट किया। तो ये काम ना मैंने शानू से ही करवाया और देखिए कितना स्मूथली हो जाता है। हाँ, थोड़ा सा जोर लगाना पड़ता है इसमें, लेकिन एक बहुत ही वंडरफुल टॉर्नेडो रेडी हो जाता है। इसे फ्राई कर लीजिए, बेक कर लीजिए और मुझे ही तो ये बहुत सही लगा, यानी शानू का जो डिसीज़न है ना इसे खरीदने का वो सही रहा। अब देखिए एक ये वॉश बेसिन हुए, सिंक हुए, वो रुक जाते हैं, तो उनको साफ करने के लिए मेरे पास एक ये क्लीनिंग ब्रश है, काफ़ी टाइम से इसको मैं यूज़ कर रही हूँ। इसमें बहुत ही हार्ड वायर्स हैं जिससे सिंक रुका हुआ सिंक या वॉश बेसिन क्लीन हो जाता है।
इसे मैं अलग अलग रखती हूँ, बाथरूम में अलग है, kitchen में अलग है। तो जब कभी भी आपकी kitchen की सिंक रुक जाता है तो उसमें अच्छे से इसे प्रेस करके घुसा दीजिए, सारा जितना भी गंदगी है वो इसके वायर्स में लग के बाहर निकल आती है। और अब देखिए जो नेक्स्ट प्रोडक्ट प्रोडक्ट है ये भी मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी काम वाला है। ये है गार्बेज बैग को होल्ड करने के लिए। इसमें गार्बेज बैग हो या छोटी पॉलीथिन हो, किसी भी तरह का बैग हो, उसे फंसा दीजिए और एलमीरा में जो है इसे लगा दीजिए। तो जैसे आप सिंक आप kitchen में काम कर रहे हो ना प्लेटफॉर्म पे, तो जो भी गंदगी होती है वो आप इस बैग में डालते रहो। जैसे छोटी kitchen है तो उसके लिए बहुत अच्छा है कि बार बार आपको डस्टबिन जो आपने kitchen में अगर नहीं रख रखी है तो आप जो है सारा काम इसी में कर सकते हैं।
एक प्रोडक्ट और मैंने आपके साथ शेयर किया था, वो था ये ग्लास के डिस्पेंसर्स। जैसे इसमें देखिए मैंने भर रखा है हैंड वॉश। तो kitchen में जब कभी भी आते हैं तो हमेशा हाथ धोने की आदत है, तो उसके लिए। और दूसरा है इसमें मैंने लिक्विड जो बर्तन धोने वाला होता है वो रख रखा है। इसे मैंने इसमें इसलिए रख रखा है, जैसे कभी गैस साफ करनी होती है, प्लेटफॉर्म पे डालना होता है, तो इसे उठा के यूज करना, करना मतलब यूज करना बहुत कन्वीनियंट हो जाता है। ये दोनों ग्लास की हैं, कांच की बनी हुई हैं, बहुत बढ़िया हैं और अच्छे से यूज मैं इनको कर रही हूँ और ये यूज भी हो रही हैं।
अब ये एक छोटी सी ऑयल कंटेनर है, ये भी मैंने आपके साथ शेयर ऑलरेडी कर दी है। ये बहुत अच्छे ग्लास की बनी हुई है और इसमें इस तरह से ऊपर से ऑयल को निकाल लो, लगा लो ऑयल को, आगे ब्रश दी हुई है। मुझे मतलब यूज़ करते हुए इसको वन मंथ से ऊपर हो रहा है।
इस तरह से ऊपर से ये उठ जाता है, निकल जाता है। आगे इसमें ब्रश है और ब्रश को यूज़ करके लगा सकते हैं। आप लोगों ने देखा है इसको वीडियो में, ऊपर से ये खुल जाती है और अंदर इसमें ऑयल डाल सकते हैं, फिर इसे इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो
चटनी लिखा हुआ है, ये भी मैंने अमेज़न से लिया था, सिरेमिक का बना हुआ है और अच्छा है, यूज़ करती हूँ मैं इसको, रेगुलर यूज़ करती हूँ। हाँ, इतनी ज़्यादा चटनी मैं नहीं बनाती हूँ, चटनी ज़्यादा ही बनाती हूँ। तो समर्स में तो इसको मैं फ्रिज में रख देती हूँ और विंटर्स में जैसे इतनी भी चटनी रहती है ना इसमें, हाँ नीचे तक की भी चटनी रहती है, तो ये एक दो दिन में ख़त्म हो जाती है। विंटर्स क्योंकि बहुत ज़्यादा अब ठंड पड़ रही है तो ये बाहर ही रहते हैं, अदरवाइज़ मैं इसको फ्रिज में रख देती हूँ। अच्छा है, ये सुंदर लगता है। मैं क्या करती हूँ ना, एक चीज़ खरीदती हूँ धीरे धीरे, लेकिन अच्छी खरीदती हूँ। एक सबसे ज़्यादा कमेंट आते हैं इसके लिए, <laughs> ऑयल के इनके स्टैंड के लिए। आ, ये एक शेफ है और इसकी जो छोटी सी एक कार्ट है, पीछे गाड़ी है, इसमें दो बॉटल्स रखी हुई है, मैंने क्लीन करी है इसलिए ये खाली है। एक्चुअली देखो ये अच्छा है, बहुत अच्छा है, यूज़ होता है, आ, लेकिन है क्या जो इसकी बॉटल्स है ना ये थोड़ी छोटी हैं। वैसे तो इतनी ही नीड रहती है, पता भी रहता है जैसे ख़त्म हो जाता है इसमें ऑयल तो एक अलर्ट आ जाता है कि ज़्यादा ऑयल यूज़ ना करो। तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। ये भी मेरे पास एक साल से ऊपर से है, मैं इसको खूब यूज़ करती हूँ। तो यही छोटी छोटी चीज़ें हैं kitchen में जिनसे काम को करो, फटाफट फास्ट काम करो और दूसरे कामों में लग जाओ। आज आपके साथ शेयर करी फ्रेंड्स, तो अच्छा लगा हो ना तो लाइक ज़रूर कर देना और वीडियो को शेयर करना, कमेंट करके ज़रूर बताना, कोई अच्छी टिप दे देना।
और फिर मिलेंगे एक नए <laughs> और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.